तो आज हम बनाने जा रहे हैं बिहारी स्टाइल में मटन करी। तो मटन करी आज हम बनाएँगे जो कि बिना झंझट के कम समय में और आसानी से बन जाती है। तो आइए हम मटन करी जो है बनाना शुरू करते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने मटन करी बनाने के लिए एक किलो मटन लिया है और इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो प्याज लिया है। तो प्याज को मैंने बड़े बड़े टुकड़े में काट लिया है और यहाँ पे मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और ये दो चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ पे मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। तो आप तीखा जो है कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर डाला है क्योंकि यहाँ पे मैंने तो यहाँ पे मैंने लहसुन, हरी मिर्च और और थोड़ा सा आदि डाल के मैंने इसका पेस्ट बना लिया है।
जो है हर।
तो इसे भी मैंने मीट, मटन में डाल दिया है। और ये थोड़ा सा एक, दो चम्मच करीब सरसों का तेल, इसको भी मैंने मटन में डाल दिया है। तो इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। अभी यहाँ पे हम नमक नहीं डालेंगे, नमक हम बाद में डालेंगे। तो इन सारे को हम मिला लेंगे अच्छे से। और 10 से 15 मिनट के लिए इसको हम ढक के छोड़ देंगे। तो यहाँ पे 15 मिनट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे मैंने गैस पे cooker को चढ़ा दिया है और यहाँ पे cooker हो गया है गरम। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल भी इसमें डाल दिया है। तो तेल को हम गरम होने देंगे। तो तेल जो है गरम हो गया है। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच के करीब जीरा और तीन चार तेज़पत्ता इसमें मैंने डाल दिया है। तो जब भी आप मटन बनाएँ तो इसमें तेज़पत्ता तो आप ज़रूर डालें, क्योंकि तेज़पत्ता डालने से जो है इसके इसमें जो है थोड़ा टेस्ट जो है इसका और अच्छा हो जाता है। तो तेज़पत्ता जैसे कि आप सब्ज़ी में भी डालते होंगे तो इसी तरह से आप मटन में भी ज़रूर डालें तेज़पत्ता। और जीरा को जो है हम चटकने देंगे अच्छे से। और यहाँ पे अब हम इसमें डाल देंगे मटन। तो मटन जो है हम इसमें डाल करके और इसको हम अच्छे से पहले भून लेंगे। तो ये देखिए इसका कलर जो है देखने में अभी से ही कितना अच्छा लग रहा है। तो तो यहाँ पे मैंने सारे मटन जो है cooker में डाल दिया है।
और इसको अब हम बिना ढक्कन लगाए ही पंद्रह से बीस मिनट तक। तो यहाँ पे मैंने मटन में नमक ऐड कर दिया है, डाल दिया है मटन में। तो अब हम इसे मिला लेंगे, नमक को मिक्स कर देंगे मटन के साथ। और ये मटन करी जो है बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही लाजवाब बनती है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे और अभी जो है हम इसका ढक्कन बंद नहीं करेंगे। तो अभी हम सिर्फ इसके ऊपर से, cooker के ऊपर से ढक्कन रख देंगे और इसको जो है बीच-बीच में चलाते रहेंगे और 15 से 20 मिनट तक करीब हम मटन को भून लेंगे, पका लेंगे। जब तक कि इसका ग्रेवी जो है अच्छे से नहीं बन जाता है तब तक हम इसको, और प्याज जो है, प्याज जो है जब तक नहीं गल जाता है तब तक हम इसको चलाते रहेंगे बीच-बीच में। और 20 मिनट तक करीब हम इसको ऐसे ही cooker का ढक्कन खोल करके ही मटन को पकाएंगे। तो अब हम इसके ऊपर से फिर से ढक्कन रख देंगे और बीच-बीच में हम इसको चलाते रहेंगे। तो ये देखिए 20 मिनट करीब हो गया है। तो यहाँ पे मैंने इसमें मटन में पानी जो है गर्म पानी डाला है इसमें। तो जब भी आप मटन बनाएं तो इसमें गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें, इससे जो है मटन का स्वाद भी अच्छा होता है और इसका कलर जो है वो भी दिखने में अच्छा लगता है। यहाँ पे कई लोग जो है कश्मीरी लाल मिर्च भी डालते हैं, इसके कलर अच्छा दिखे इसी के लिए, लेकिन यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने मटन में मीडियम फ्लेम पे 3 सीटी लगाया था और पहले भी मैंने 20 मिनट तक उसको बिना ढक्कन बंद किए मटन को पकाया था 20 मिनट। तो मटन जो है आधा पहले ही पक चुका था और उसके बाद मैंने मीडियम फ्लेम पे 3 सीटी लगाया है। तो मटन जो है अच्छे से पक चुका है, पूरा सॉफ्ट हो गया है। तो एक बार आप इस तरीके से मटन जो है बना करके देखिएगा और आपको कैसा लगा तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता थोड़ा सा इसमें डाल दिया है काट करके और ये गरम मसाला। और अब हम इसमें लगाएंगे थोड़ा सा तड़का। पहले हम इसे मिला लेते हैं, फिर हम इसमें थोड़ा सा तड़का लगाएंगे।
तो ये देखिए इसका कलर जो है दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे मैंने इसमें तड़का लगाने के लिए एक चम्मच देसी घी लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल के उसका तड़का बना लिया है और इसे भी मैंने मटन में डाल दिया है। तो ये देखिए मटन का कलर जो है कितना अच्छा लग रहा है और ये खाने में भी उतना ही टेस्टी बनता है जितना देखने में लग रहा है। तो आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।